नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे दोस्तों।
तेरह या 14 मई कब रखा जाएगा गंगा सप्तमी का व्रत? इस बार दुर्लभ संयोग, स्नान के समय करें ये काम। हिंदू धर्म में वैशाख माह को भी पवित्र माना गया है। मान्यता के अनुसार इस महीने में ब्रह्मा जी ने सृष्टि का निर्माण शुरू किया था और इसी महीने में गंगा नदी धरती पर आई थी। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को गंगा सप्तमी कहा जाता है। इसी दिन माता गंगा का अवतार धरती पर हुआ था। माना जाता है कि इस दिन गंगा स्नान से सभी पाप गंगा में प्रवाहित हो जाते हैं, पापों से मुक्ति मिल जाती है, साथ ही ग्रहों के दुष्प्रभाव भी समाप्त हो जाते हैं। तो आइए जानते हैं कब है गंगा सप्तमी का पर्व। हर साल गंगा सप्तमी का पर्व वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को मनाया जाता है। इस साल गंगा सप्तमी का पर्व 14 मई को रखा जाएगा। गंगा सप्तमी के दिन स्नान दान का काफी महत्व है। इस दिन गंगा स्नान करने से मृत्यु के पश्चात मोक्ष की प्राप्ति होती है। साथ ही इस साल गंगा सप्तमी के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग जैसे काफी शुभ योग का भी निर्माण हो रहा है। इस दिन पुष्य नक्षत्र भी रहने वाला है, जिसके कारण इस दिन का महत्व और भी ज्यादा बढ़ गया है। कब शुरू होगी गंगा सप्तमी की तिथि? हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि की शुरुआत 13 मई को संध्या पांच बजकर पैंतीस मिनट पर होने वाली है और समापन अगले दिन 14 मई संध्या सात बजकर पांच मिनट पर होगा। इसलिए उदया तिथि के अनुसार गंगा सप्तमी का व्रत 14 मई को रखा जाएगा। गंगा सप्तमी के दिन करें ये कार्य। ज्योतिषाचार्य ने बताया कि गंगा सप्तमी के दिन विवाहित महिलाएं अगर व्रत रखकर गंगा स्नान कर मध्यान्ह के समय एयुएम नमो गंगाय विश्वरूपिणी नारायणी नमो नमः गंगा गंगेति यो ब्रूयात योजना नाम शतैर्पि मुच्यते सर्व पापेभ्यो विष्णुलोके स गच्छति मंत्र का जाप करते हुए पूजा करती हैं तो उनको अखंड सौभाग्यवती का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही मोक्ष की प्राप्ति होती है और सभी प्रकार के ग्रहों के कुप्रभाव नष्ट हो जाते हैं। घर में सुख समृद्धि की बढ़ोतरी होती है। वहीं माता गंगा की पूजा मध्याह्न के समय ही की जाती है। गंगा सप्तमी पर्व का हिंदुओं में बहुत महत्व बताया गया है। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को गंगा सप्तमी का पर्व भक्तिभाव के साथ मनाया जाता है। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार इस दिन मां गंगा को भगवान शिव ने अपनी जटाओं में धारण किया था। साथ ही इस त्योहार को गंगा जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि मां गंगा को समर्पित है। ऐसे में इस दिन मां गंगा की पूजा का विशेष महत्व माना गया है। आइए जानते हैं भोपाल निवासी ज्योतिषी एवं वास्तु सलाहकार पंडित हितेंद्र कुमार शर्मा से मां गंगा की पूजा विधि। गंगा सप्तमी पर किस विधि के साथ करें मां गंगा की पूजा?
गंगा सप्तमी तिथि पर दैनिक कार्यों और स्नान आदि से निवृत्त हो जाएं। उसके बाद साफ वस्त्र पहने, फिर तांबे के पात्र में गंगा जल लें। इसके लिए आप लोटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पात्र को लाल रंग के कपड़े से ढक दें। इसके बाद लोटे के ऊपर कलावा बांधें, फिर उसके ऊपर स्वास्तिक बनाएं। आप लाल या पीले चंदन से स्वास्तिक बना सकते हैं। अब आपको इस पात्र को चौकी पर स्थापित करना है। गंगा जल से भरा हुआ पात्र मां गंगा का प्रतीक के रूप में पूजा जाएगा। आपको इसके बाद मां गंगा को अक्षत, धूप, दीप, फूल, नैवेद्य, मिठाई, फल आदि वस्तुएं श्रद्धा भाव से अर्पित करना है। इसके बाद मां गंगा के मंत्रों का जाप करें। मां गंगा के स्त्रोत व गंगा चालीसा का पाठ करें। मां गंगा की पूजा के आखिरी में मां गंगा की आरती करें, उन्हें भोग अर्पित करें। इसके बाद परिवार के अन्य सदस्यों में प्रसाद वितरित करें। इसके साथ ही भगवान शिव की आराधना जरूर करें। भगवान शिव के AUM नमः शिवाय मंत्र का जाप करें।
पुराने समय से नमक का प्रयोग किया जाता है। नमक न केवल हमारे भोजन को स्वादिष्ट बनाता है, नमक न जाने कितने अनगिनत फायदे हमें देता है। अगर मनुष्य के अंदर नमक की कमी हो जाए तो वह शरीर कभी भी खराब हो सकता है। माना जाता है कि नमक न केवल हमारे जीवन का हिस्सा है, बल्कि नमक सबसे जल्दी करोड़पति भी बना देता है। नमक चमत्कारिक रूप से लाभ प्रधान है। नमक के अंदर पॉजिटिव ऊर्जा का भंडार भरा हुआ है। नमक रसोई की शान कहे जाने वाले अपने अंदर न जाने कितने ही ऐसे से राज्य छुपाकर बैठा है। अगर मनुष्य को पता चल जाए तो वह कभी भी करोड़पति बन सकता है। नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाय प्रचलित हैं, अगर जो मनुष्य से कर ले या अपना ले तो वह निश्चित तौर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है। वह शीघ्र ही ध्वनि हो सकता है। नमक का यह उपाय रातों रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है। परंतु याद रहे, दिल से किया हुआ कार्य जरूर सफल होता है। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ का जयकारा लगाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव। दोस्तों, सबसे पहले जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं वह आपकी काया पलट कर रख देगा, आपको पूरी तरह से धनी बना देगा। नमक का यह विशेष उपाय करने से राहु दोष, पितृदोष, मंगल दोष, भयंकर से भयंकर क्षण दोष और दोस्तों यहां पर सबसे अहम है काल सर्प दोष, जो कि वह भी मात्र इस नमक के उपाय से शीघ्र ही दूर हो जाता है। दोस्तों, नमक का यह उपाय हम भी जरूर करते हैं। शत प्रतिशत आप धनवान हो जाएंगे। नमक का यह उपाय आपकी काया पलट कर रख देगा। भगवान भोलेनाथ आपसे हो जाएंगे।
माता पार्वती दोनों हाथों से धन की वर्षा करेंगे। साक्षात्कार भी कुछ नहीं कर पाएगा। इस उपाय से कंगाल भी हो जाएंगे। धनी दिन दुगनी रात चौगुनी होगी। सबसे पहले तो आपको बता दें, यह उपाय इस पावन पवित्र माह में आपको करना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि भरोसे से ही ईश्वर को पाया जा सकता है और भरोसा ही आपकी सच्चाई है, भरोसा ही आपकी ताकत भी है। अगर आपने इस उपाय पर भरोसा कर लिया तो आप साक्षात महादेव की कृपा हासिल कर लेंगे, क्योंकि भरोसे से ही सारे कार्य होते हैं और परिपूर्ण और सफल होते हैं। और देखिए दोस्तों, भरोसे पर यह कायम है। अगर भरोसा नहीं तो यह दुनिया भी कब की नष्ट हो चुकी होती। दोस्तों, पुराने समय से नमक का प्रयोग किया जाता है। नमक न केवल हमारे भोजन को स्वादिष्ट बनाता है, नमक न जाने कितने अनगिनत फायदे हमें देता है। अगर मनुष्य के अंदर नमक की कमी हो जाए तो वह शरीर कभी भी खराब हो सकता है। माना जाता है कि नमक न केवल हमारे जीवन का हिस्सा है, बल्कि नमक सबसे जल्दी करोड़पति भी बना देता है। नमक चमत्कारिक रूप से लाभ प्रधान है। नमक के अंदर पॉजिटिव ऊर्जा का भंडार भरा हुआ है। नमक रसोई की शान कहे जाने वाले अपने अंदर न जाने कितने ही ऐसे राज्य छुपा कर बैठा है। अगर मनुष्य को पता चल जाए तो वह कभी भी करो गुणपति बन सकता है। नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाय प्रचलित हैं, अगर जो मनुष्य से कर ले या अपना ले तो वह निश्चित तौर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है। वह शीघ्र ही ध्वनि हो सकता है। नमक का यह उपाय रातों रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है, परंतु याद रहे, दिल से किया हुआ कार्य जरूर सफल होता है। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ का जयकारा लगाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव। दोस्तों, सबसे पहले जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं वह आपकी काया पलट कर रख देगा, आपको पूरी तरह से धनी बना देगा। दोस्तों, कहते हैं इस उपाय को करने के बाद कभी किसी से कहना नहीं चाहिए। बिल्कुल अपना काम करने के बाद आप अपने जीवन को बदलते हुए देखें। आप भी अपना जीवन अगर बदलना चाहते हैं तो यह उपाय जरूर करें। दोस्तों, आप जानते हैं नमक का दूसरा उपाय। दोस्तों, किसी भी दिन, चाहे सोमवार का दिन हो या रविवार का, यह उपाय किसी भी हाल में कर सकते हैं, तुरंत ही फल प्रदान करता है। यह उपाय आपकी सभी इच्छाओं को पूरा करेगा, चाहे कोई भी इच्छा हो। इतनी शक्ति है इस उपाय में कि आप यकीन नहीं कर पाएंगे। आइए जानते हैं, 100 ग्राम उन्नत की दाल और 50 ग्राम चावल, 50 ग्राम डंठल वाली साबुत लाल मिर्च, एक पैकेट टाटा नमक, 100 ग्राम सरसों का तेल और पानी की बोतल। इन सभी सामग्रियों को एकत्रित कर लें। इसे आप किसी थैले में ले जाकर बुजुर्ग महिला या या बुजुर्ग पुरुष को दान दे दें और चुपचाप अपने घर चले आए और देखें चमत्कार। इससे आपका भाग्य उदय हो जाएगा, जो व्यापार में हो जाएगी।
माता लक्ष्मी दौनी दौनी चली जाएगी, आपके चेहरे पर मुस्कान आ जाएगी। भगवान शनि आपके ऊपर कृपा दृष्टि बरसाए, आपका बृहस्पति मजबूत हो जाएगा, यहां तक कि आपका शुक्र भी मजबूत हो जाएगा। दोस्तों, यह उपाय इतने सारे लाभ हासिल कराता है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। चाहे आपके कितने ही पुराने गरीबी ही क्यों ना, मात्र इस उपाय को करने से दूर हो जाती है। दोस्तों, यह उपाय मैं भी जरूर करता हूं और मुझे लाभपूर्ण हासिल हुआ है। यह उपाय कभी किसी को बताकर ना करें, चुपचाप करें। जो हमने आपको सामग्री बताई है वह एक तरह की आपके लिए जनी बूटियां हैं। इनमें से कोई भी सामग्री में ना हो, सभी सामग्री पूरी होनी चाहिए। इससे आपका कभी अमंगल नहीं होगा। आप जिस भी काम में हाथ लगा गाएंगे वह सफल हो जाएगा। कर्ज भी छू मंत्र गायब हो जाएगा। यह उपाय में जरूर आप भी एक बार आजमा कर जरूर देखें। यह कार्य करने से मुझे बहुत कुछ हासिल हुआ है। यह 100% सच है दोस्तों। विदेशी लोग हाथों से नमक गिरने से अशुभ ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। नमक को अगर आप किसी स्टील या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो यह चंद्र और शनि का मिलन होगा, जो कि बहुत ही तक सिद्ध होता है। यहां तक कि आप कंगाल भी हो सकते हैं। यह रोग और शोक का कारण बन जाता है। नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी भूलकर भी नहीं रखना चाहिए। नमक को सदैव कांच के पात्र में ही रखना चाहिए। बहुत ही शुभ माना जाता है। जब कोई व्यक्ति नमक और लोहे के बर्तन में या प्लास्टिक के बर्तन में रख देता है तो उसे गरीबी का सामना करना पड़ता है। चंद्र और शनि नाराज हो जाते हैं दोस्तों। मैं अक्सर खाने में नमक कम हो जाता है और तब आप ऐसी स्थिति में थोड़ा नमक लेकर खाने में डालते हैं और बाकी फेंक देते हैं, जो कि बहुत ही अशुभ माना जाता है। नमक का गिरना बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता। बुल्गारिया जो क्रेन और रोमानिया जैसे देशों में इसे दुर्भाग्य और विवाद का सूचक माना जाता है, भारत में इसका गिरना बहुत ही माना गया है। नमक को गिराने से चंद्रमा और शुक्र दोनों कमजोर हो जाते हैं, जिसके कारण देवी लक्ष्मी भी साथ छोड़ देती है और आजीवन आपको गरीब रहना पड़ता। इसीलिए नमक की कदर करें दोस्तों, और उधार कभी किसी का नमक नहीं खाना चाहिए। कहते हैं नमक का हक अदा करना है, इसीलिए भी किसी का नमक उधार मांगकर नहीं खाना चाहिए। इससे उल्टा आपके बुरे दिन शुरू हो सकते हैं। नमक सदैव धन देकर ही खरीदना चाहिए। इससे आपका चंद्र, और अगर आप गलती से भी किसी का नमक खाकर भूल गए हैं तब भी आपको shanidev के प्रकोप का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, और शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि शाम के समय कभी किसी से नमक नहीं चाहिए और ना ही देना चाहिए। आप अपना नमक शाम के समय किसी और को दे देते हैं तो आपके की सुख समृद्धि ही चली जाती है, साथ ही साथ नमक लेने वाला भी बर्बाद हो जाता है। इसीलिए शाम के समय नमक नहीं लेना चाहिए दोस्तों। और नमक मिले पानी से पोंछा लगाने से घर में जितनी भी नेगेटिव ऊर्जा होती है वह नष्ट हो जाती है।
हफ्ते में दो तीन बार नमक मिले पानी से पोंछ जरूर लगाए।